Hey everyone, my name is Gaurav और welcome to WsCube Tech. WsCube Tech में आप सभी का स्वागत है। आज के इस video के अंदर हम बात करने वाले हैं कंपैरिजन इंस्ट्रक्शन के बारे में कि पीएलसी के अंदर कंपैरिजन इंस्ट्रक्शन को कैसे यूज किया जाता है और ये किस किस टाइप के होते हैं, ये सारी चीजें हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए, पहले मैं बात करना चाहूँ टाइप्स ऑफ कंपैरिजन इंस्ट्रक्शन के बारे में कि कितने टाइप्स के हो सकते हैं। तो देखिए, आपको कंपैरिजन इंस्ट्रक्शन के अंदर दो चीजों को कंपैरिजन करने के लिए यूज किया जाता है। अब दो चीजों को कंपेयर करना है तो आपके पास क्या क्या हो सकता है, एक इक्वल टू हो सकता है, नॉट इक्वल टू हो सकता है। आपके पास बात करें greater than equal to, less than equal to, less than and greater than. तो देखिए, बात करें पीएलसी हमें कौन कौन से इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड करती है, पहले उसको देख लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए, इक्वल टू देता है, नॉट इक्वल टू देता है, लेस देन देता है, लेस देन इक्वल टू देता है, ग्रेटर देन दे रहा है और ग्रेटर देन इक्वल टू देता है। ये सारे कंपैरिजन इंस्ट्रक्शन आपको पीएलसी प्रोवाइड करती है। अब देखिए, इस कंपैरिजन इंस्ट्रक्शन का कहाँ पे यूज करना है, किस तरह से यूज करना है, जरा हम समझते हैं यहाँ पर। जस्ट लाइक मैंने कंपैरिजन इंस्ट्रक्शन का यूज किया आपके पास टैंक लेवल के लिए। मैंने क्या किया, एक टैंक के अंदर वाटर लेवल लगा दिया। यहाँ पर वाटर लेवल के अंदर लगा दिया कि मेरा जो टैंक है वो हंड्रेड परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट आपके पास लो लेवल है, एटी परसेंट आपके पास हाई लेवल है, मतलब लिमिटेड लेवल है यहाँ पर। यदि एटी से मोर देन चला जाता है लेवल वाटर का तो आपके पास वो हो जाता है वेरी हाई लेवल, क्लियर। उसके बाद वाटर ओवरफ्लो होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा रहती है यहाँ पर। तो उससे पहले आप क्या कर लें, स्विच ऑफ कर दें यहाँ पर। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, लेवल को डिफाइन कर सकते हैं। अब लेवल के अंदर आप क्या कर सकते हैं, इन्हीं सारे कंपैरिजन इंस्ट्रक्शन को यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक आएगा वाटर लेवल और एक आएगा इंस्ट्रक्शन आपके पास आ जाएगा, तो उसके हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, दोनों को कंपैरिजन कर सकते हैं। यदि आपका जो वाटर लेवल है इस पॉइंट ऑफ व्यू से ऊपर चला जाता है आपके पास यहाँ पर, तो आपके पास एक अलार्म इंडिकेट हो जाना चाहिए। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, एक कंपैरिजन इंस्ट्रक्शन का यूज करते हुए लॉजिक्स लगा सकते हैं। अब पीएलसी के अंदर कैसे अप्लाई करना है, किस तरह से करना है, वो जरा समझते हैं यहाँ पर। तो मैं देखिए पहले करूंगा इक्वल टू और नॉट इक्वल टू के ऊपर डिफाइन करेंगे, फिर लेस देन और ग्रेटर देन के ऊपर, फिर greater than equal to and less than equal to. ये सारी चीजें हम यहाँ पर वन बाय वन डिस्क्राइब करने वाले हैं, क्लियर। तो चले पीएलसी में, तो मैं एलन ब्रैडली पीएलसी में आ चुका हूँ। यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे पहले क्या करता हूँ, रंग्स को ऐड कर देता हूँ। तो इंसर्ट यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पर रंग्स कर दिए। यहाँ पर इंसर्ट रंग्स करने के बाद एक काम करते हैं, बिट के अंदर चलते हैं। बिट के अंदर चलने के बाद मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, एक बिट ले लेता हूँ, मतलब एक इनपुट ले लेता हूँ, जिसके ऑन होने पर मेरे कंपैरिजन इंस्ट्रक्शंस है वो यहाँ पर वर्क करे, क्लियर। तो ये मैंने यहाँ पर ले लिया, उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे भी ले लिया है। अब उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर आउटपुट के बारे में। तो ये मेरा आउटपुट हो चुका है और ये भी मेरा क्या हो चुका है, आउटपुट हो चुका है। उसके बाद देखिए कंपैरिजन में चलते हैं। कंपैरिजन इक्वल में देखिए आपके पास देखिए यहाँ पे इक्वल टू है, दूसरा आपके पास क्या है, नॉट इक्वल टू है। तो पहले बात करें इक्वल टू के बारे में, दूसरे में बात करता हूं नॉट इक्वल टू के बारे में। अब यहां पर आपके पास दो चीजें हैं, पहला है आपके पास यहां पर सोर्स ए और दूसरा है सोर्स बी। मतलब आप क्या कर रहे हैं, सोर्स ए और सोर्स बी के बीच में कंपैरिजन लेके आ रहे हैं यहाँ पर। अब पहला क्या है, इक्वल टू, मतलब दोनों चीजें इक्वल होगी तभी ये वर्क करेगा, नहीं तो ये वर्क नहीं करेगा। अब सोर्स ए के अंदर क्या डेटा देना है, तो सोर्स ए के अंदर आप बाइनरी डेटा दे सकते हैं, इनपुट डेटा दे सकते हैं, इंटीजर डेटा दे सकते हैं, आप चाहें तो टाइमर, काउंटर, इन सब में से किसी का भी डेटा आप यहां पर दे सकते हैं।
तो देखिए मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, सोर्स ए और सोर्स बी के अंदर बात करूँ यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर इंटीजर डेटा देने वाला हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, इंटीजर डेटा को ओपन करता हूँ यहाँ पर, और देखिए सोर्स ए मतलब एन कॉलन सेवन कॉलन जीरो जो है वो यहाँ पर दे देता हूँ, पास ऑन कर देता हूँ, क्लियर। और यही का यही डेटा मैं क्या करता हूँ आपका सोर्स ए इसका इधर भी पास करा देता हूँ। अब बात करते हैं सोर्स बी के बारे में, सोर्स बी के बारे में कि सोर्स बी के अंदर क्या देना चाहते हैं आप यहाँ पर। तो सोर्स बी में आप चाहें तो ये डेटा आप यहाँ पर दे सकते हैं, आप क्या चाहें इसका अगला डेटा दे सकते हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, सोर्स बी के अंदर मैं बात करूँ तो आपके पास दे देता हूँ यहाँ पर वन, क्लियर। और यहाँ पे देखिए इस वाले सोर्स बी के अंदर मैं दे देता हूँ यहाँ पर आपके पास two, N seven colon two, N seven colon seven one, N colon seven zero दे दिए मैंने यहाँ पर ट्रांसफर कर दिया है। अब बात करते हैं इनपुट आउटपुट से रिलेटेड। तो देखिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इनपुट ले रहा हूँ और इनपुट के अंदर I colon zero slash zero मैंने यहाँ पर दे दिया है। सेम टू सेम मैंने क्या किया है, यहाँ पर नीचे भी यही सेम डेटा दे दिया है। उसके बाद बात करें आउटपुट से रिलेटेड, तो आउटपुट मुझे यहाँ पर दोनों का अलग अलग चाहिए ताकि हमें पता चल सके कि यस ये एक टाइम के लिए ये वर्क कर रहा है और एक टाइम के लिए क्या कर रहा है, ये वाला वर्क कर रहा है, क्लियर। तो मैंने क्या किया है, यहाँ पर आपका आउटपुट भी दे दिया है, क्लियर। अब देखिए N seven zero colon zero का आप यहाँ पर जो भी इनपुट देना चाहे वो दे सकते हैं। फिर उसके साथ कैसे वर्क करना है ये सब देखेंगे यहाँ पर। तो देखिए इस प्रोग्राम को क्या करते हैं, यहाँ पर डाउनलोड करते हैं, यस ओके करना है, यहाँ पर यस करना है, गो ऑनलाइन मेथड्स पे जाना है, उसके बाद आपको रन करना है, देन आपको पास यस कर देना है। तो आपका प्रोग्राम क्या हो चुका है, रन हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इस स्विच को यहाँ पर क्या करता हूँ, आपके पास देखिए टॉगल बिट के थ्रू ऑन कर देता हूँ, तो ये मेरा ऑन हो चुका है। आपके पास देखिए ये जीरो और जीरो दोनों के पॉइंट क्या है आपके पास यहाँ पर जीरो जीरो पे है। इस वजह से आपके पास देखिए यहाँ पे आपका जो बल्ब है या फिर बात करें आपका जो आउटपुट है वो आपके पास क्या हो गया, एनर्जाइज हो चुका है, मतलब ऑन हो चुका है। देखिए आपके पास इक्वल टू का यूज किया था, इक्वल टू के यूज के अंदर सोर्स ए और सोर्स बी का जो डेटा है वो आपके पास इक्वल होगा तभी वो वर्क करेगा। अब देखिए एक काम करते हैं, देखिए दोनों का सोर्स ए का जो डेटा है वो आपके पास क्या है, यहाँ पर बात करें तो आपके पास सेम दिया है यहाँ पर। तो मैं एक काम करता हूँ, इसके डेटा को चेंज करता हूँ और इसके डेटा को दे देता हूँ ट्वेंटी फाइव। अब देखिए जैसे ही मैंने ट्वेंटी फाइव दिया तो आपका जो इक्वल टू वाला पोर्शन था वो ऑफ हो चुका है। क्यों ऑफ हो चुका है, देखिए सोर्स ए और सोर्स बी का जो डेटा है वो दोनों डिफरेंट हो चुका है। तो आपका जो यहाँ पर कॉइल है, जो भी आपका जो आउटपुट है वो आपके पास क्या हो चुका है, ऑफ हो चुका है, एनर्जाइज ऑफ हो चुकी है। यहाँ पर बात करें नॉट इक्वल टू के अंदर, तो नॉट इक्वल टू के अंदर देखिए आप यहाँ पर ट्वेंटी फाइव है, यहाँ पर जीरो है, मतलब दोनों चीजें अनइक्वल है, अनबैलेंस है यहाँ पर। इस वजह से आपका देखिए यहाँ पर जो लैंप है या फिर आप बात करें आउटपुट सोर्स है वो आपको यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, ऑन दिखाई दे रहा है, क्लियर। तो इस तरह से आपका क्या होगा, दोनों डेटा आपको दिखाई दे रहा है। अब देखिए मैं क्या कर रहा हूं, यहाँ पे सोर्स बी का जो डेटा है वो मैं 25 कर देता हूं, ठीक है। जैसे ही मैं 25 करूंगा तो आपका ये ऑन हो चुका है। यदि मैं यहाँ पर जैसे ही डेटा चेंज करता हूँ, क्लियर, जस्ट लाइक मैं 25 यहाँ पे भी देता हूँ तो देखिए आपके पास ये ऑफ हो चुका है, क्योंकि ये नॉट इक्वल टू पे काम करता है, मतलब दोनों जो वैल्यू है वो बराबर नहीं है तभी वो काम करेगा। यहाँ पर दोनों की दोनों वैल्यू क्या हो चुकी है, बराबर हो चुकी है, इस वजह से ये क्या हो चुका है, ऑफ हो चुका है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इक्वल टू और नॉट इक्वल टू पोर्शन का क्या कर सकते हैं आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं।
आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है यहाँ पर। अब देखिए मैं इस प्रोग्राम को ऑफलाइन मोड में ले चलता हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे क्या करूँगा, आगे और भी चीज़ों को ऐड ऑन करने वाला हूँ, greater than, less than, greater than equal to, less than equal to को ऐड ऑन करने वाला है, तो उसको जरा समझते हैं यहाँ पर। तो देखिए एक काम करते हैं यहाँ पर, इन दोनों को मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, डिलीट कर देता हूँ। ओके, मैंने क्या किया है यहाँ पर डिलीट किया है। अब देखिए यहाँ पर देखिए आपके पास क्या है, नॉट इक्वल टू के आगे आपको दिखेगा लेस देन और उसके बाद दिखेगा ग्रेटर देन, फिर उसके बाद less than equal to and greater than equal to. देखिए पहले मैं बात करूँ लेस देन और लेस देन इक्वल टू के बारे में बात करता हूँ कि लेस देन और लेस देन इक्वल टू कैसे वर्क करता है। फिर हम बात करेंगे यहाँ पर greater than and greater than equal to के बारे में भी। क्लियर। अब देखिए लेस देन के बारे में बात की हमने यहाँ पर, मैं सेम टू सेम रंग को कॉपी करता हूँ और यहाँ पर पेस्ट और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, लेस देन का डेटा हटा के यहाँ पर मैंने क्या किया है, यहाँ पर यूज किया है ग्रेटर देन। ओके, मैंने क्या किया, यूज किया है यहाँ पर ग्रेटर देन यूज किया है और यहाँ पर क्या किया है, ग्रेटर देन इक्वल टू भी यूज कर लिया है। क्लियर। अब यहाँ पे बात करें इनके आउटपुट सोर्स के बारे में, तो यहाँ पे वन दे रखा है, यहाँ पे भी आपका जीरो और वन दे रखा है। एंड देन बात करूँ यहाँ पर तो आपके पास देखिए ये जो है ये डेटा मैं टू में डाल देता हूँ और ये जो डेटा है वो मैं क्या करता हूँ थ्री में डाल देता हूँ। क्लियर। तो इस तरह से मैंने क्या किया है यहाँ पर डेटा को क्या किया है यहाँ पर यूज कर लिया है। ओके, इनपुट तो आपका सेम ही है। अब बात करते हैं सोर्स ए और सोर्स बी की डेटा के बारे में कि सोर्स ए सोर्स बी का डेटा क्या लिखेंगे। तो इंटीजर में चलते हैं और इंटीजर में चलने पर देखिए N seven colon zero slash zero मैंने यहाँ पर सोर्स ए का डेटा दे दिया है और यही सोर्स ए का डेटा मैं इसको भी दे दूंगा और यही सोर्स ए का डेटा इसको भी दे देंगे और यही सोर्स ए का डेटा मैं क्या कर रहा हूँ इसको दे रहा हूँ। तो इस तरह से सोर्स ए का सारा, सारा डेटा आ चुका है यहाँ पर। सोर्स बी के डेटा के बारे में बात करते हैं। देखिए सोर्स बी का डेटा हम क्या करने वाले हैं, इस बार भी सेम देने वाले हैं सभी के अंदर, बिकॉज देखिए यहाँ पर आपका क्या है, देखिए आपका चीजें जो है वो लेस देन है, ग्रेटर देन है, लेस देन इक्वल टू और ग्रेटर देन इक्वल टू है। देखिए बात करें लेस देन के बारे में कि मतलब सोर्स ए का जो डेटा है वो सोर्स बी के डेटा से कम है, तब आपके पास क्या होगी, चीजें एनर्जाइज होगी, मतलब आपका जो आउटपुट है वो ऑन दिखेगा। इक्वल टू के अंदर क्या होता है कि जब आपके पास दोनों के दोनों डेटा एग्जैक्टली इक्वल हो जाए तब आपको ऑन दिखेगा, लेकिन आपके पास लेस देन के अंदर मैं बात करूं, लेस देन इक्वल टू की नहीं बात करूं, लेस देन के अंदर बात करूं तो लेस देन के अंदर क्या होगा, यहां पर केवल लेस देन के ऊपर काम करेगा, इक्वल टू के ऊपर काम नहीं करेगा। लेकिन जैसे ही आपने इक्वल टू दिया है तो जैसे ही आपने इक्वल टू देते ही क्या होगा, वो इक्वल टू बी पे भी क्या करेगा, वर्क करेगा। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यही आपका डेटा लेता हूँ, कॉपी करता हूँ और यहीं पे मैं क्या करता हूँ पेस्ट करता हूँ और जीरो हटा के मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर वन दे दे रहा हूँ। क्लियर। और यही डेटा मैं यहाँ पे दे रहा हूँ और ये डेटा यहाँ पे भी दे देता हूँ, यही डेटा मैं यहाँ पे दे देता हूँ। क्लियर। अब देखिए इस प्रोग्राम को चलाते हैं। यहाँ पर मैं डाउनलोड करता हूँ प्रोग्राम को, मैंने डाउनलोड किया, yes go online, yes online हो गया हमारा। उसके बाद चलते हैं रन मोड के अंदर और हम रन मोड के अंदर आ चुके हैं।
क्लियर। मैं क्या कर रहा हूँ, प्रोग्राम को ऑन कर रहा हूँ। तो मैंने टॉगल बिट के थ्रू प्रोग्राम को ऑन किया तो देखिए मेरे पास ये जो है वो एनर्जाइज हो चुका है, ये जो है वो एनर्जाइज हो चुका है। बिकॉज रीजन यहाँ पर ये है कि आपका जो डेटा है वो इक्वल टू इक्वल टू, देखिए यहाँ पे भी जीरो, यहाँ पे भी जीरो, यहाँ पे भी जीरो है और यहाँ पे भी जीरो है, इस वजह से आपका जो डेटा है आपके पास इक्वल हो चुका है। क्योंकि लेस देन इक्वल टू और ग्रेटर देन इक्वल टू में इक्वल टू वाला जो पार्ट है वो यहाँ पे क्या कर रहा है, वर्क कर रहा है। क्लियर। अब हम बात करते हैं डेटा के लिए कि सोर्स ए का डेटा क्या करता हूँ मैं, चेंज करता हूँ। सोर्स ए का डेटा मैंने क्या किया, यहाँ पर 25 कर दिया है। अब देखिए जैसे ही मैंने 25 किया, देखिए आपका जो सोर्स बी का डेटा है वो आपके पास क्या है, यहाँ पे उसे छोटा है तो लेस देन वाला आपके पास वर्क नहीं करना है, लेस देन इक्वल टू भी वर्क नहीं कर रहा है, लेकिन greater than and greater than equal to work कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे आपका जो सोर्स ए का जो डेटा है वो ग्रेटर देन है सोर्स बी के डेटा से, इस वजह से वो क्या हो रहा है, एनर्जाइज हो रहा है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, सोर्स बी का जो डेटा है वो यहाँ पर चेंजेस करते हैं। सोर्स बी का डेटा मैंने क्या किया, यहाँ पर ट्वेंटी की टू किया है, तब भी हमारे पास कोई फर्क नहीं पड़ा है। सोर्स बी का जो डेटा है उसको मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, ट्वेंटी और फाइव कर देता हूँ एग्जैक्टली। तब आपके पास एंटर करते ही देखिए आपके पास देखिए ग्रेटर देन इक्वल टू तो ऑफ हो चुका है, बट यहाँ पे आपके पास लेस देन इक्वल टू और greater than equal to work कर रहा है। बिकॉज रीजन क्या है, यहाँ पर इक्वल टू का पोर्शन वर्क कर रहा है। अब उसके बाद देखिए मैं यहाँ पर जैसे ही 25 से 26 करता हूँ तो देखिए यहाँ पे आपका जो लेस देन और लेस देन इक्वल टू है ये वर्क करना स्टार्ट हो चुका है। क्लियर। अब आप चाहें जितना डेटा बढ़ा सकते हैं, जस्ट लाइक मैंने यहाँ पे 30 किया, एंटर किया, तब भी आपका जो यहाँ पे आउटपुट है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। क्लियर। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, greater than equal to, less than equal to, greater than and less than equal, ये सारी चीजों को यूज कर सकते हैं। अब यूज कैसे करना है तो मैंने आपको बता रखा है, एक टैंक है, इस टैंक के लेवल को आप डिफाइन कर दीजिए और डिफाइन करने के बाद आप पोजीशन सेट कर दीजिए कि इस पोजीशन के ऊपर आएगा लेवल तो आपके पास एक इंडिकेट दिखाना चाहिए, यहाँ पर एक बल्ब ऑन होना चाहिए यहाँ पर। इस तरह का आपका जब भी आपको यहाँ पर दो चीजों के बीच में कंपैरिजन करते हुए आउटपुट को दिखाना है तो आप कंपैरिजन सेक्शन का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा कंपैरिजन सेक्शन कैसे यूज करना है पीएलसी के अंदर और कौन-कौन से कंपैरिजन सेक्शन हमें देखने को मिलते हैं। क्लियर। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then good bye.